हेलो दोस्तों स्वावत है आपका हिद्धी कॉमिक वर्ड में कहाँ पर में आजब के लिए लेकर रहा हूँ वेनम वर्स का एक और एक्साइटिंग एपिसोड और इस वेनम वर्स में आप देखेंगे गोस्ट राइडर क्योंकि वेनम सिंब्योट के साथ मर्द चुका है और कि इसका नामें होस्ट राइडर यहां आपने सही सुना और इसमें हम तीन तीन एंटेडिस देखेंगे एक युमन दूसरा पैरासाइट और तीसरा हेलकाट डीमन तो यह एपिसोड काफी एकसाइटिंग होने वाला है तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो सबसे पहले बातने के लिए हर एक विलन अपने अपनी कोशिच करेगा और ऑर एक के पास है इस डॉक्टर को मारने के लिए तो हमिन सिर्क यह करनाय यह कि इसे इस पैसलीटीवरे शaben दूसरे ट्र सत्त करना है और इसGBर में उसकी हदगलिया अपने विस किंट करती है और के यह होने यह क्योंकि प्लैनेट के ग्रेटेस्ट विलन्स इसे मारने के लिए वहाँ पर आएंगे हमें उदना यहाँ पर खतरनाक हो सकता है और टेलिपोर्टर्स हैकेबल है इसलिए हम पुराना तरीका इस्तमाल करेंगे और इसमें कोई भी गुंजयाईश नहीं है कि हम इसे सेफनी ले जाएंगे और इतना कहती ही वो उसे ट्रक में डालकर वहाँ से आगे बढ़ने लगती है यहाँ पर रास्ते में पहले तो उसे एक विलन दिखता है जिसे एक एजन्ट मार गिराता है और अंदर सार्जन को लगता है कि मुसीबत खत्म हो गई लेकिन उसे यह नहीं पता था कि मुसीबत तो अभी शुरू होने वाली है और तभी उन्हें चारव तरफ से घेर लिया जाता है और साथी साथ कुछ म्यूटेटेड चिंपांजीस के साथ यहाँ पर इतना देखते ही सार्जन अपने सोल्जर्स को ओर्डर देती है कि उन्हें हमारी कार से दूर रखो इतना हो से के उतना दूर रखो लेकिन तभी हम देखते है कि एक मुटेडेड चिंपांजीस वो एक कार को तोरते हुए आगे बढ़ रहा था यहाँ पर डॉक्टर कहता है यह टेंटेकल यह ती रैड मास्क पहने होए उसका नाम है तो स्क्वाच पूल जिस पर सार्जन करते है तुम्हें इससे अच्चा हिरो नाम नहीं मिला जिस पर वो कहता है नहीं यह कोई हिरो नहीं है यह assassin है जिस पर सार्जन कहती है seriously तुम यह कह रहा हो मुझे तो यह सिमने में ऐसा लग रहा है कि septic tanks मंगवाए गए है retirement home के लिए इस पर वो उसे बताता है मुझे यह बताते हुए दुख हो रहा है कि यह तुम्हें पूरी तरह से बरबात कर देंगे पूरी तरह से नियर्थता कर देंगे यहाँ पर एक soldier sergeant से कहता है sergeant हमें यह mission abort करना होगा क्योंकि यहाँ पर heat बहुत ज्यादा बढ़ रही है लेकिन तभी किसी ऐसे की injury होती है तो उन सभी को एक एक करके दमाता चकाने लगता है और उसे देखते ही वो soldier कहता है अब यह क्या बला है और तभी वो बला यानि कि host rider कहता है यह है और ज्यादा heat और आगे वो सबको फुकरते होई कहता है इतने ज़दा पाप हमने कभी sense नहीं किये है यहाँ पर अंदर टक्टर पूछ रहा था कि आकिर वहाँ बाहर हो क्या रहा है इस पर बाहर देखते होई सर्जन पहले तो चूप रहती है लेकिन तभी वो सर्जन अपनी कार से देखती है कि host rider बहुत दी बुरी तरिके से तबाई मचाते हुए उन विलेंज के साथ साथ उन गाड़े को भी तबाह करता हुआ आगे बढ़ रहा था और यह देखकर वो कहती है बाहर ghost rider है लेकिन मुझे नहीं राखता कि वो वही है क्योंकि वो different दिख रहा है इस पर गॉक्टर कहता है ghost rider लेकिन यह तो plan का part नहीं था लेकिन वो अपनी गाड़े के साथ दो monkeys को मारते हुए एक tank पर कूट परता है और यहापर sergeant doctor से पूछती है कि plan कैसा plan इस पर doctor कहता है कि कुछ नहीं सिर्फ मैंने एक call किया था और तब हम देखते है कि doctor ने call करके यह कहा था मेरे bones में कुछ culture हो रही है और इसका मतलब यह था कि cross bone को मुझे free करने के लिए भेज दो और तब यह सुनकर sergeant कहती है जितना मेने पढ़ाए और जितना मेने सुनाए host rider एक hero है लेकिन वो एक human host है इसे infuse किया गया है hellish spirit के साथ और उसका curse उसे punish करने के लिए मजबूर करता है guilty और वो protect करता है innocence को यहाँ पर हम देखते हैं कि host rider को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ रहा था और यहाँ पर sergeant doctor से कह रही थी कि वो good guy है वो हमारी मदब करेगा और तभी वो बहार देखती है कि host rider ने दो आदमियों को क्योंकि innocence थे उन्हें अपनी venom change के साथ उस tank से बाहर निकाल लिया था और इतना देखकर sergeant कहती है देखो उसने मेरे आदमियों को बचाया और इतना कहते ही वो बाहर देखती है कि उसने उन दोनों आदमियों को उस octo scratch pool पर गिरा दिया था यहाँ पर होस्ट राइडर और octo scratch pool में बहुती जबदस fight चल रही थी और इसी fight के दोरान वो octo scratch pool को रास्ते की बिच में खड़ा कर देता है यहाँ पर sergeant doctor को बता रही थी यह तो कुछ black group की तरह दिकरा है वही black group जैसा कि spider guy ने 80s में report की थी लेकिन वो तो मर चुका था यह बहुती अजीब है और यह fire के साथ attach कैसे हुआ यहाँ पर octo scratch pool से टकराने के बाद वो tank destroy हो जाता है अंदर के सभी लोग यहाँ बहार लुडतने रखते है और बहार सभी vampires, undeads बाकि सभी mutated फिल्पान जीज jetpacks के साथ थे, वो मर चुके थे यहाँ पर डॉक्टर कहता है मुझे यहाँ से भाहर निकलना है जिस पर साजन कहती है अपना मुँ बंद रखो क्योंकि वो चीज अभी भी भाहर ही है इतना कहती ही यहाँ पर host rider मुझे टेस्ट करने दो मैं अभी भी टेस्ट कर रहा हूँ तुमें और टेस्ट करते हूँ वो कहता है यहाँ पर डॉक्टर पूचता है कि तुम आखिर क्या हो जिस पर host rider अपनी backstory बताने लगता है जिस पर हो कहता है उस बच्चे को फज़ेश कर लिया एक डीमन ने एक राक्षयस ने और उसके साथ वो वर्ट करने लगा लेकिन लेकिली उसे दूसरा भी मिल गया एक दूसरा डीमन जो कि उसे पावर unlimited power दे सकता था unlimited weapons प्रोवाइड कर सकता था और इसी के साथ वो उन दोनों के साथ मर्द हो चुका है वो justice और hunger दोनों के बीच में अभी भी जूर रहा है और इसी के साथ ये host rider बन चुका है लेकिन वो immersed हो चुका है scared soul के साथ उसका mind अभी madness के परे है उसी वज़े से उसे host rider का गया है क्या पर वो देखता है कि doctor उसे डर नहीं रहा था जिसकी वो वज़ा पुछता है इस पर वो कहता है तुम्हें क्या लगता है कि तुम अगर मुझे मार नहीं पाऊगे तो क्या कोई मुझे बचा नहीं पाएगा इस पर वो आगे कहता है कि मुझे अभी भी मेरे bones में कुछ तकलीश महसुथ हो रही है इस पर host rider कहता है तुम उस दील के पारे में रेफर कर रहे हो जो कि तुमने उस मरी से नरी जिसका नाम cross bone है उसके साथ की थी जिस पर वो कहता है लेकिन ये सब तुम्हें कैसे पता इस पर host rider कहता है तुम्हारा prince charming आने वाला नहीं है डॉक्टर और तभी वो अपनी गाड़ी याने के health chaser को बलाता है जो कि अब venom symbiard के साथ ही मर्च हो चुकी थी और वो एक आधे digest किये हुए skull को पार vomit करती है और उसकी तरफ इशारा करते हुए वो कहता है कुम्हें के लगता है डॉक्टर की हमें ये कैसे मिला होगा और इतना केकर वो गाड़ी डॉक्टर के तरफ बढ़ने रखती है जिस पर कोस्टर कहता है तुम्हें गाड़या तो पसंद है ही न डॉक्टर तुम गाड़यों से प्यार करते हो या नहीं और तभी वो उसकी तरफ बढ़ते हुए उससे कह रहा था बिचारा रभी हमें फस्चुका है वो इनोसंस को मारते होए अपनी आखों से देखता है और इस बेड का कमाशा बने होए देखता है लेकि वो कुछ कर नहीं सकता जापर सिंब और रभी को भाहर निकालता है और अपने दो पार्ट कर लेता है और उसे मारने के लिए वो एक तरफ से गोस्ट राइडर को और एक तरफ से खुद बढ़ता है जापर गोस्ट राइडर कहता है कि इसमें कुछ भी नरिश्मेंट नहीं है उस पर वेनम कहता है कई-कई बार डार्क डर्टी थॉट्स दिलिशेस लगते है राइडर तो तुमें इसमें इतने भी खराबी नहीं लगेगी और डॉक्टर को पकरते हुए वो कहता है कई बार लोग फ्यूल होते है अज़िब अज़िब चीजों से लेकिन हम नहीं जा पर दो सद्ध आर्मोनी है और इसी वज़ेसे हम सिर और तभी हेल्ट चार्जर आगे बढ़ के उस डॉक्टर की डिट वोडि को खा लेती है और वो कहता है मुझे लगता है कि गाड़ी तुम्हें बहुत पसंद करती है और साथे साथ ये गाड़ी तुम्हें अपने घर तक भी पहुचाई देगी लेकिन तभी वो कहता है रुको रुको मुझे कुछ फीलो रहा है और तबी वो होस्ट टाइडर और हेल चार्जर दोनों ही एक वर्लटेक्स में समाने लगते हैं और यहाँ पर दुसी तरफ टेलिपोर्ट हो जाते हैं यहाँ पर वो कहता है किसने, किसने इम्मत की हमें यहाँ तकलाने की किसने चुर्णत की, हमें अपना गुलाम बनाने की जापर हमें एक आओस सना देती है जो कहती है यह मत पूछो कि सिंबाइट ने तुम्हारे साथ क्या किया लेकिन तुम खुच से यह पूछो कि तुम्ने सिंबाइट के लिए क्या क्या किया और इसी के साथ ये वीडियो यही परकरत्म होता है तो आप मुझे कमेंट करके बताए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें शाथी साथ मेरे चैनल को सब्स्राइब करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू फ्रेंड्स एंच्यू दे लाइफ धन्यवाद और चाहिएंड